नेपाल प्राकृतिक स्रोत्र संपदाले भरिपूर्ण राष्ट्र हो भुभाग को द्रिष्टिकोंडले विशोको करीब सुन्ने दस्मलब सुन्ने एक प्रतिशत मात्रा छेत्र फल उगटे को देश नेपाल मा बिश्योक को कूल बनसपती को 2.2 प्रतिशत फुल फुलने रा 3 प्रतिशत फुल नफुलने बनसपती हरु पाइन छन नेपाल को मध्य पश्चमान्चल विकास छेत्रम आवस्थित करनाली अंचल दुरलव तथा महत्तोपुर्ण बनस्पती, जीब जन्तू, जडिबुटी एवं गैर कास्ट बन पैदावार को उपलब्दुताको द्रिष्टिकोंडले धनी बानींचा इसका साथे जलस्रूत रप्राकृतिक साउंदर्यताको द्रिष्टिकोंडले समेत संब्रिद्ध छा करणाली छेत्रा इनीहर को दिगो उपयोग गर्न सके आर्थिक विकासको प्रचूर संभावना देखिन छा तर यहांको कठीन भूबनोट भौतिक पुर्वधार को अभाव बजार को उपयुक्त पहुँच नहुनो जस्ता समस्या का कारण हाल समपनी इस्ता स्रोत को उचीत उपयोग हुन सके को छैना बेरोजगारी रबातावरण बिनास का कारण करणाली छेत्र को जन जिवन कष्ट प्रद बंदे गई रहे को पाइन छा तथा पी हाल सम्मा पनी यहांका बासिन्दा को लागी जडी बुटी नहीं जिवी को पार्जन को प्रमुक आधार मनें छा हीजो का दिनमा इस चेत्र मा उपलब्द जाना हीजो का दिनमा पनी जडी बुटी हरू संकलन एवं विक्री बितरन गर्दा आफुले भुगे को पीडा अजे सम्मा इस्मरन गर्चन यहांका बासिन्दा मर्खराई अब दोई-तिन बर्ष बयो जम्लामा मतर बाटो आई पो गया चा पहला तो 40 बर्ष सम्मा तपाईंको पैतल मारगा गईर अपनी नेपाल गन नहीं दिल्ली सम्मा पनी बोगेर अपनी आपनी नियाका जडी बुटी का चान्या अब पचाशाटी केला का भारी ब अबुतरी राखे चाँ असल नहीं को जडी बोटी एक्चे गम मा गोची चेव, सतुवा, बनलासन, जस्ता जडी बोटी, जल्लाप बल्दा जाने मल्लेमान जडी बोटी, कवडी को बाव मा बिद्यस माची की चाईना तपाईको इंडियामा कवडी को बाव मा बिग्री ब पादन एवं बिवितिक करण मा प्रयाप्त प्राविदिक ज्यान नहुदा उत्पादित जडी बोटी ले उचित मुल्ले पाउन सके का छे नन जडी बोटी को खानी मानिने करणाली छेत्रमा इनको दीगो बेवस्थापन गरी इस्थानिये बासिन्दा को जीवन इस्तारमा सुधार ल्यावनो को साथै राष्ट्रिय अर्थतंत्रमा समेत टेवा पुर्याउन परने आव सेक्ता रहेको देखिन छा राष्ट्रिय बिकास को मुल प्रवाहमा समेतीन नसकेको कठीन भूबनोट रहेको रा अती बिकट मानिने जुमला, हुमला रा मुगु जस्ता जिल्ला लाई मद्दे नजर गरी यहां उत्पाधित जडिबूटिको बजार मा पहुँच, इस्थानी उपभोगता लाई समावेशी करण रा सामाजिक न्याय दिलाउने उद्देशेले, सामाजिक न्याय को लागी आर्थिक ब्रिद्धी परियोजना कारूनेन गरियेको छा छोटकरी मां 38 करणाली भनेरचीनी ने एस परियोजना को लागी योड्याय अर्थिक सहयुग उपलाब्ध कराय को छा बोली चाली मां 38 करणाली भने रचीनी ने यो पर योजना करणीन गरने साजिदार सस्थाहरू मां मिशन इस्ट एंसाब किरडाक नेपाल रहे का छन एसे गरी इस्थानिये इस्थर्मा कारेरात गईर सरकारी सस्थाहरू ग्रामेड विकास सम्हो कारेक्रम RDGP जुमला ग्रामेड सामुदाइक विकास केंद्रा RCDC मुगू रा महिला कल्यार सेवा WWS हुमला मार्फत एस पर्योजना इस्थानिये इस्थर्मा कारूनेन गरिये कुछा एस छेत्रमा बसुबास गर्ने बासिन्दालाई जडिबूटी को दिगो बेवस्थापन को माध्यम बाटा रोजगारी को आवसर सिर्जना गर्दै उद्धेम शिल बनावनो नई एस पर्योजना को प्रमुख उद्धेशे रहेको छा जुम्ला, मोगु रा हुम्ला जिल्ला को बिभिन्न इस्थान मा पाईने गैर काष्ट बन पैदाबार को स्रोत सर्वेक्षन स्रोत मा आधारित लगु उद्धेम इस्थापना गर्नको लागी समुदाय को छेमता अभिविर्दी गरिये कुछा यसे गरी परियोजना को सहयोग मा बजार मुल्ले को सुचना आधान प्रदान लगायत का गधिविद्य हर समेत संचालन गरिये कुछा हुमला, जुमला र मुगु जिल्ला का बिविन्ने स्थाण मा पांच ओटा जडिबुटी प्रशोधन केंद्र को इस्थापना गरिये कुछा यसरी इस्थापना गरिये का जडिबुटी प्रशोधन केंद्र हरु छन्चरी हलना जडिबूटी प्रशोधन केंद्रा पाता रासी एक जुम्ला छाया छेत्रा जडिबूटी प्रशोधन केंद्रा पीना एक मुगू रारा जुस उत्पादन उद्यूग पीना एक मुगू महादेव क्रिशी सहकारी सस्था दर्मा सात हुम्ला हिमाली जडिबूटी रध्धुप प्रशोधन केंद्रा सिमी कोट दुई हुमला रहे का छन यहां पाईने प्रमोख बानस्पतिक प्रजाती जस्तेई धटेलो जटामसी सुगंद वाला लगायत का जडिबूटी हरुको प्रशोधन गरी उत्पादेत सुगंदेत तेल को बिक्री बितरनकारिय समेत भई रहे को छा यसे गरी एस परियोजनाले इस्थानिये क्रिशक अपभोगता एबं उद्देमी हरुलाई बेवसाय संचालन को लागी आवशेक सिप मुलक तालिम र प्रावधिक तथा आर्थिक सहयोग समेत उपलब्द गरायको छा तेस्माते उपर उपतास्वमा गठ्शामाता भई खाथिवापदायक निगायर गठ्शामाता भई रहे रर बन मा अनि कशिरी दिगोव बन भीवस्तान गर शक्री उपभोगताले कशिरी बढ़ी फाईदा पावनु साक्चान जर्डबट को मुल्य आवधिक शिगर शक्क प्रहासबाटा यहा उत्पाद ने परिया माई जडिबुटी एवं गैर काश्ट बंद पैदावार को बजार केही रूपमा सुलव एवं वेवस्थित बंदे गई रहे को महसुस गरिये को छा। बजार को माग संगई जडिबुटी को खेती गरे रा हरेत रोजगारी का अवसरहरु को समेत स्रिजनाभय को पाइन छा। पाइका चन। जडिबुटी को प्रशोधन गरी तेल उत्पादन गरेरा विक्री बितरन कार्ये को समेत शुरुवात गरिये पछी। यहां का किसान एवं जडिबुटी संकलकले उत्पादित जडिबुटी बाट रामरो प्रतिफल पाउन थाले का छन। जडिबुटी एवं गैर कास्ट बन पाइदवार को द्रिष्टिकोंड बाटा विश्च्व बजार को मल्यांकन गर्दा। सर्टिफाइड अर्थात प्रमाणित बन पैदवार को विक्रे बितरण बड़ी मुल्यमा होने गर्दा छा। तसर्था ही जो आजा एश किसिमको प्रचलन नेपाल मा समेत शुरु गरिये को छा। यहां बाटा बोरा मा पठाऊंचु उता बाटा बोतल बाटा ले राओंचु त्यों जली बूटी हमले सोच के राखे को छो। कि यह बोतल मा जा। हमने बोरा मनने पठाऊंचु त्ये रामरो हूंचु ओक्ता बोतल मा पठाऊंचु जडिबुटी ले परसोधन गरोश, रामरोश इता क्वाल्टी बनोश खेती प्रशुधन मात्र नभैरा प्रमाणी करण रा बजारी करण को लागी समेत महत्तु दिये रा करणेन गरियेकु एस 38 करणाली परियुजना बाठा सकारात्मक प्रतिफाल प्राप्त भाहेकुछा आमले यो अहले तीन बर्शा अगी लेक जाना शक्षता बनोश बनने उनी अनी यो बन मा जडी बुटी मा आ्नि अरु खालक उद्धियो महरु बाठा ना शखीन चा बनने खेतीãy बनायों तियो करम मा अहले नया खालको के अब प्रोडक्ट हारू पनी पोईलाखा पुर्यावर लाई चेन तेलाई नियम बीद गर दाई जस्तो अहले धटेलो एक दम रामरो किशिम ले आक होसा तेला आमले अंतर राष्टिय बजार मा पीनी लगें। रा आमले जुन उद् कर्णाली छेत्र मा जडिबुटी एवं गैर कास्ट बन पैदवार को अथाहा भंडार छा। सिमीत स्रोत्र साधन का बावजुद अत्किस कर्णाली परियोजराले संचालन गरीगा कारेकम बाट प्राप्त सकरात्मक प्रतिफल एवं सिकाई आज सबैको लागी नमुना बन बुद्धिमता पोर्ण रूप मा उपयोग गर्न सकेको खंडमा यहांका जडिबुटी एवं गैर कास्ट बन पैदवार हरुले एस छेत्र को भिकास मा अतुलनिय योगदान पुरेवन सकने पक्का छा। तसर्थ आगामी दिन मा समेत यहांका जडिबुटी एवं गैर कास्ट बन पैदवार हरुकू दीगो बेवस्थापन गर्दै उद्ध्यमशिल्टा को माध्यमबाट इस्थानिय बासिन्दा को जिवी को पार्जनमा सुधार ल्यावनी तर्फा सम्मन्वै रा सहकारे अगाडी बढ़ना दीगो क्रिशी तथा जैविक स्रोत का लागी एशियाली नेट्वर्थ एनसाब संपुर्ण सरोकार वाला हरुमा हार दिक अपिल करता छा जबाता देन्स K olhar जल में बढ़ना हा जाता जान्स Kiva highlights कि अर राहे हार वाला हारी तर्फाकर 2 करते हैं, पंसका अपिल क्त दोटूर्ट में साहर कि अड़ना यार्ट मैं दोटूर्ट करिवाब DO satisf nos Christmas